फ्रेंड्स, जैसे हमारे हेल्थ के लिए हल्दी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, ठीक इसी तरह से प्लांट पे भी हल्दी के बहुत अच्छे फ़ायदे देखने को मिलते हैं। हमारे घर के किचन से आसानी से उपलब्ध होने वाली इस हल्दी के प्लांट पे बहुत अच्छे फ़ायदे हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। आज टॉपिक के अंदर में मैं हल्दी को पूरा कवर करने वाला हूँ, इसके सात से आठ ऐसे बेनिफिट बताने वाला हूँ, अलग-अलग तरीके से यूज़ करने के तरीके बताने वाला हूँ, जिसको अप्लाई करके केवल हल्दी से ही आप अपने प्लांट की बारिश के समय में बहुत अच्छी केयर कर सकते हैं। सो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अनूप, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं bagiya ki ABC. फ्रेंड्स, जैसे हमारे हेल्थ के ऊपर में हल्दी के बहुत अच्छे होम रेमेडी में फ़ायदे हैं, ठीक इसी तरीके से प्लांट पे इसके अगर पेस्ट लगा हुआ है तो उसमें इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। आप प्लांट के ऊपर में इसे स्प्रिंकल कर सकते हैं या इसे स्प्रे भी कर सकते हैं पानी के अंदर में मिक्स करके। दोनों ही ऑप्शन आपके पास में, आप प्लांट की लीव्स में इसे स्प्रिंकल कर दीजिए या इसे स्प्रेयर की सहायता से एक लिक्विड तैयार करके स्प्रे कर दीजिए। सॉइल में भी सेम इसी तरीके से आप स्प्रिंकल करके अप्लाई कर सकते हैं या इसे एक लिक्विड तैयार करके भी दे सकते हैं। दोनों ही मेथड से आप प्लांट पे लगे हुए किसी भी पेस्ट के अटैक को इससे कंट्रोल कर सकते हैं। जितना ज़्यादा ये इंसानों को फ़ायदा करती है उतना ज़्यादा ये पेस्ट को भी नुकसान पहुंचाती है। तो दोनों ही तरीके हैं इसे यूज़ करने के। फ्रेंड्स, प्लांट पे अगर फंगस लगा हुआ है तो भी हल्दी का बहुत अच्छा फ़ायदा देखने को मिलता है। आपको एक भाग हल्दी लेनी है और लेना है दो भाग आपको वुड ऐश यानी कि लकड़ियों की राख, और दोनों को मिक्स करके प्लांट की सॉइल के ऊपर में, लीव्स के ऊपर में आपको डाल देना है। दोनों का एक साथ एप्लीकेशन करने से प्लांट के ऊपर में किसी भी तरीके का अगर फंगस लगा हुआ है तो उससे भी इसमें बहुत अच्छी राहत मिल जाती है, प्लांट पूरे तरीके से सेफ हो जाता है। तो आप इसे एज अ फंगिसाइड भी यूज़ कर सकते हैं और एज अ पेस्टिसाइड भी यूज़ कर सकते हैं। आप जब इसे फंगिसाइड के तौर पे यूज़ कर रहे हैं तो आपको ड्राई ही यूज़ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। लिक्विड में आपको यूज़ नहीं करना है, उसके पीछे रीज़न है, फंगस जब भी लगता है तो नमी बरकरार रहने से लगता है, तो आपको फंगस को दूर करने के लिए इसे हमेशा ड्राई फॉर्म में यूज़ करना है और अर्ली मॉर्निंग करना है। जितना ज़्यादा सुबह आप इसे यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। खासकर सर्दियों के समय में जब ओस पड़ती है उस टाइमिंग में अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो सर्दियों में अगर फंगस लगी है तो बहुत आराम मिलेगा। बारिश के समय में भी अर्ली मॉर्निंग आप यूज़ करें तो आपको नमी होने के कारण अच्छा रिजल्ट मिलेगा। गर्मियों के समय में भी आप इसे मॉर्निंग में यूज़ कर सकते हैं, यानी कि हर एक सीज़न में आप इसे मॉर्निंग में जल्दी यूज़ करके अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। फ्रेंड्स, हल्दी का तीसरा सबसे अच्छा फ़ायदा है, अगर आपके प्लांट पे कोई स्टेम टूट गई है या आप ग्राफ्टिंग कर रहे हैं, प्रूनिंग कर रहे हैं, तो प्रूनिंग करने के बाद आप जहां पे प्रून किए हैं वहां पे इसका एक गाढ़ा पेस्ट बना के लगा सकते हैं। ग्राफ्टिंग कर रहे हैं तो ग्राफ्टेड पार्ट पे भी आप इसे लगा सकते हैं, वहाँ पे किसी भी तरीके का फंगस नहीं लगेगा, तो आपकी ग्राफ्टिंग के सक्सेसफुल होने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
और अगर कोई डाली टूट गई है बीच में से कहीं से अचानक से कुछ भी टूट गया है और उसको आप जोड़ना चाहते हैं, अगर वो आधा ही टूटा है तो आप उसके अंदर में इसे थोड़ा सा लगा करके और किसी भी टेप वगैरह की सहायता से आप उसे जोड़ दीजिए, सपोर्ट दे दीजिए, तो आपका जो प्लांट डैमेज हो गया है वो बहुत जल्दी रिकवर कर जाएगा। फ्रेंड्स, चमेली और हिबिस्कस जैसे प्लांट पे अक्सर कर ग्रोथ रुक जाती है। ऐसे में आप अगर हल्दी का एक पतला पानी बना करके उसके ऊपर में रेगुलर बेसिस में स्प्रे करते हैं तो प्लांट की रुकी हुई ग्रोथ वापस से स्टार्ट हो जाती है और प्लांट पे अच्छी हरियाली भी बढ़ जाती है। जैसे हमारे शरीर में इम्यूनिटी को बढ़ाने का ये काम करता है, ठीक उसी तरीके से प्लांट के अंदर में ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और उसकी ग्रोथ को बढ़ा देता है। फ्रेंड्स, अगर आप अपने प्लांट पे फ्लावर्स और फ्रूट को बूस्ट करना चाहते हैं, आपके प्लांट पे फ्लावरिंग कम हो रही है, फ्रूट्स कम बन रहे हैं, तो यहाँ पे भी आप हल्दी का यूज़ कर सकते हैं। आप सॉइल के अंदर में इसे स्प्रिंकल कर सकते हैं या लिक्विड भी तैयार करके रेगुलर बेसिस में दे सकते हैं। दोनों ही तरीके से ये प्लांट की ग्रोथ को बूस्ट करेगा और फ्लावरिंग को बढ़ाने में, साथ में फ्रूटिंग को बढ़ाने में दोनों तरीके से ये हेल्प करेगा। इसके साथ में फ्रेंड्स, अगर प्लांट के अंदर में चींटियाँ लगी हैं तो चींटियों को भी हल्दी की जो महक होती है वो नहीं भाती है। ऐसे में प्लांट की सॉइल के अंदर में अगर चींटियाँ दिख रही हैं तो आप हल्दी को स्प्रिंकल करके वहाँ से चींटियों को आसानी से भगा सकते हैं। फ्रेंड्स, जब प्लांट को लगाने के लिए हम पॉटिंग मिक्स तैयार करते हैं तो हम एज अ प्रिकॉशन हल्दी का यूज़ उसमें कर सकते हैं। एक के जी अगर सॉइल है तो वहाँ पे आप दो ग्राम हल्दी का पाउडर सॉइल मिक्स के अंदर में मिला सकते हैं और उसे मिला करके कोई भी प्लांट उसके अंदर में लगा सकते हैं। इसे आप अगर स्टार्टिंग से ही अपने प्लांट को लगाते समय से ही यूज़ करेंगे तो प्लांट की सेफ्टी को ये पूरे समय बरकरार रखेगा और प्लांट आपका किसी भी तरीके की बीमारी से या कोई भी प्रॉब्लम से आगे जाके परेशान नहीं होगा और आपको ज़्यादा फ्लावरिंग और फ्रूटिंग देता रहेगा। फ्रेंड्स, हल्दी का यूज़ हमारे घर के किचन में मसाले के तौर पे होता है, साथ में हेल्थ बेनिफिट के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। इसी के साथ में पूजा पाठ में भी हल्दी का अलग-अलग तरीके से बहुत ही यूज़ होता है। हल्दी का जो सीधा कनेक्शन है वो माँ लक्ष्मी के साथ में माना जाता है। अगर आप घर में हल्दी का प्लांट लगाते हैं तो माँ लक्ष्मी को आप प्रसन्न कर सकते हैं। इसके लिए आप इसका प्लांट लगा करके उत्तर पश्चिम दिशा में या फिर अग्नि कोण में रख सकते हैं। दोनों ही तरीके से आपको फ़ायदे देगा। इसको लगाने के लिए आप जब इसका पॉटिंग मिक्स तैयार कर रहे हैं तो आपको पॉटिंग मिक्स के अंदर में 50% लेना है सैंड, 30% मिलाना है उसमें कंपोस्ट और बचा हुआ पार्ट जो रहेगा वो रहेगा सॉइल का। इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा भुरभुरी लाइट पॉटिंग मिक्स आपको तैयार करनी है जिसके अंदर में रूट्स का ग्रोथ बहुत अच्छे से हो। जितना ज़्यादा रूट्स का ग्रोथ होगा उतना ज़्यादा हल्दी के जो गांठें हैं वो अंदर बनेंगी और आपके पास में ज़्यादा क्वांटिटी में हल्दी भी अवेलेबल होगी, जो कि आप आसानी से घर में यूज़ कर सकते हैं मसाले के लिए या दूसरी चीज़ों के लिए, जो भी आपका पर्पज़ हो। तो इस तरीके से आप हल्दी का प्लांट भी घर पर उगा सकते हैं और इसे घर पर लगा के माँ लक्ष्मी को भी प्रसन्न कर सकते हैं, हेल्थ बेनिफिट भी ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, टॉपिक को मैं यहीं पे इस इन्फॉर्मेशन के साथ में वाइंड अप कर रहा हूँ। ये टॉपिक आपको कैसा लगा है मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और इसके साथ में मेरे पेज को, मेरे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब करें, जिससे आगे भी इसी तरीके के यूज़फुल टॉपिक के इन्फॉर्मेशन आपको रेगुलर बेसिस में मिलते रहें। टिल then के लिए friends, bye bye, thank you, happy gardening.